Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. This is Deepika. आप देख रहे हो Gyaan Dhyaan और Indian polity and governance का एक इंपॉर्टेंट सेगमेंट आज हम डिस्कस करेंगे इस लेक्चर में, that is constituent assembly. So हमारे जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स होते हैं उसमें जो GS का पोर्शन पूछा जाता है तो Indian constitution या Indian polity and governance एक मेजर मेजर पोर्शन कंट्रीब्यूट करता है। तो जितने भी इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो constituent assembly से पूछे जाते हैं, सारे फैक्ट्स को मैं कवर करूंगी। जो प्रीवियस ईयर्स में ऑलरेडी क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो भी मैं डिस्कस करूंगी आपके साथ में। तो अगर आप नए हो तो please like, share and subscribe, और अगर आप ऑलरेडी मेरे सब्सक्राइबर्स हैं तो thanks for watching. Preamble of the Indian constitution and जो parts and schedule of the Indian constitution है, इस पर ऑलरेडी वीडियो बना दी है, ऊपर आई बटन पर लिंक मैं दे रही हूँ, आप उसे जाकर चेक कर सकते हो। सो, uh, uh, इसके साथ साथ आप ना एक अपना कॉपी और पेन लेकर ज़रूर बैठना, जो इम्पोर्टेंट फैक्ट्स आपको ना याद हों या कंफ्यूज होते हों तो उसे नोट डाउन करते चलना। इस तरीके से आपकी वीडियो के साथ साथ में नोट्स भी प्रिपेयर होते चलेगी, राइट। तो ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि आप सुन रहे हो, लिख रहे हो, समझ रहे हो, तो इस तरीके से आपकी मेमोरी है वो शार्प होती है। तो ये ज़रूर काम करना। तो इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड अगर देखें constituent assembly का, तो इसका पहली बार शुरुआत होती, पहली बार जो प्रपोज़ किया गया था the idea of constituent assembly, ये प्रपोज़ किया था M.N. Roy ने 1934। इसी लाइन से ही क्वेश्चन बनता है, हमेशा ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो M.N. Roy हैं उन्होंने कब constituent assembly को प्रपोज़ किया था फॉर the first time, तो इट वॉज 1934। एंड साथ ही साथ में ये भी पूछा जाता है कि जो M.N. Roy किसने प्रपोज़ किया था idea of constituent assembly for the first time, तो वो M.N. Roy थे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट डाउन कर लो इसे। दूसरा पूछा जाता, दूसरा ये है फैक्ट कि जो ये डिमांड थी ना, आइडिया तो M.N. Roy ने प्रपोज कर दिया, इसके बाद डिस्कशन चलने लगा कि हाँ constituent assembly होनी चाहिए जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन प्रिपेयर करेगी इंडिपेंडेंस इंडिया के लिए। तो official demand के रूप में एक्सेप्ट किया था जो हमारे कांग्रेस थी, जो इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल को लीड कर रही थी, उसने 1935 में official demand के रूप में इसे एक्सेप्ट कर लिया। मतलब कांग्रेस अपने हर प्लेटफॉर्म के थ्रू इस डिमांड को रखने लग गई ऑफिशियली। इसके बाद से जो ब्रिटिशर्स थे तो उन्होंने जो इंडिया इंडियंस की ये डिमांड थी उसको एक्सेप्ट किया था August Offer 1940 में कि हाँ हाँ ठीक है, चलो हम आपको constituent assembly का प्रपोजल देंगे, बनाएंगे जो कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेम करेगी और उसमें आपके ही इंडियंस ही होंगे। तो पहली बार एक्सेप्ट किया था ब्रिटिशर्स ने, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने August Offer 1940 में। ये भी एक फैक्ट आपको याद रखना है।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये जो हमारी constituent assembly है किस आधार पर बनी थी, किस प्लान के आधार। तो cabinet mission plan 1946, जिसमें फॉर्मल तरीके से रिटन रूप में constituent assembly का जो एक्चुअल मेथड है कि क्या कंपोजिशन रहेगा, इलेक्शन का क्या मेथड रहेगा, पूरा मतलब फ्रेमवर्क दिया गया था किसमें, कैबिनेट, cabinet mission plan पे। तो अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस, आ, किसके माध्यम से या किस, आ, किस प्लान के माध्यम से constituent assembly को किया गया, तो दैट वाज cabinet mission. अब इसमें कंफ्यूज करने के लिए ऑप्शन में पता है क्या देता है, क्रिप्स में, क्रिप्स मिशन जो 1942 है। तो आपको हमेशा ध्यान रखना है कि it was cabinet mission 1946, don't get confuse. तो ये इसके बाद से इलेक्शन के बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो जो इलेक्शन हुआ था, हमारे जो मेंबर्स थे constituent assembly के, वो इनडायरेक्ट इलेक्शन के थ्रू आए थे। इनडायरेक्ट इलेक्शन मतलब इन जो मेंबर्स थे constituent assembly को, इनको चूज़ किया गया था प्रोविंशियल असेंबलीज़ के जो मेंबर्स थे उनके द्वारा। और प्रोविंशियल असेंबलीज़ के मेंबर्स को कौन चूज़ कर रहा था, जनता चूज़ कर रही थी, और ये चूज़ कर रहे थे members of the constituent assembly. ये एक तरीके से जैसे राज्यसभा का इलेक्शन होता है ना, तो राज्यसभा के इनडायरेक्ट इलेक्ट होकर आते हैं राज्यसभा के जो मेंबर्स हैं, क्योंकि राज्यसभा के मेंबर्स हमारे स्टेट लेजिस्लेचर से आ रहे हैं। ओके, तो ये इनडायरेक्ट इलेक्शन था। और जो मेथड था इलेक्शन, इलेक्शन का वो था single transferable vote of proportional representation, ये ध्यान रखना है आपको। तो ये था बेसिक बैकग्राउंड कि हाँ भाई अब constituent assembly का इलेक्शन हो गया, constituent assembly बन गई कैबिनेट मिशन के आधार पर। तो अब इसका कंपोजिशन देखते हैं कि मेंबर कितने थे और ये मेंबर्स आए कहाँ से थे। तो कैबिनेट मिशन में इनकी मेंबरशिप का पूरा रिकमेंडेशन दी गई थी और जिसे अडॉप्ट किया गया था। मेंबर की जो मेंबरशिप रखी गई थी 389, और ये जो इनडायरेक्ट इलेक्शन के थ्रू आए थे तो इसका जो डिवीज़न था 389 का, तो 292 मेंबर्स कहाँ थे, कहाँ से थे, जो प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबलीज थी जो ब्रिटिश इंडिया को रिप्रेजेंट कर रहे थे। 93 मेंबर्स थे जो इंडियन प्रिंसली स्टेट्स को रिप्रेजेंट कर रहे थे, जो उस टाइम पे प्रिंसली स्टेट्स जो राजा रजवाड़े थे उनके मेंबर्स को रिप्रेजेंट कर रहे थे, और ये नॉमिनेशन के थ्रू आए थे। देन जो 4 मेंबर्स थे रिप्रेजेंट कर रहे थे चीफ कमिश्नर्स प्रोविंसेस को, that was the part of British India. So this was the composition, इसे ध्यान रखना है, ओके, ये मेंबरशिप को। देन इसके बाद हम कैबिनेट मिशन के द्वारा ये हो गया कि हाँ ये इलेक्शन हो गया, मेंबरशिप बन गई, constituent assembly बन गई आपकी, ठीक है, कैबिनेट मिशन के आधार पर 1946। अब आप देखोगे कि 1947 में आपका माउंटबेटन, अ, प्लान आता है। अब ये माउंटबेटन प्लान जो था ये किस लिए था, partition of India and Pakistan के लिए।
तो जब इंडिया और पाकिस्तान का पार्टीशन हो जाता है तो हमारी जो constituent assembly थी ये भी डिवाइड हो जाएगी ना, सेपरेट हो जाएगी। तो एक सेपरेट constituent assembly बना दी गई पाकिस्तान के लिए। तो अब हमारी मेंबरशिप भी रिड्यूस हो जाएगी ना, क्योंकि जब 1946 के आधार पर जो हमारी constituent assembly बनी थी वो इंडिया और पाकिस्तान दोनों के लिए बनी थी, तब इंडिया और पाकिस्तान का पार्टीशन नहीं हुआ था, तो मेंबरशिप 389 थी। लेकिन आप 1947 जून में आप ये ऑर्डर आ गया कि इंडिया पाकिस्तान का पार्टीशन होगा, भाई ये लोग साथ नहीं रह सकते हैं। ओके, तो अब यहाँ पर जो ये मेंबरशिप है ये भी डिवाइडेड हो जाएगी दोनों के बीच में। तो अब मेंबरशिप रिड्यूस हो गई थी आप Indian constituent assembly that was 299। Okay, तो पूछा जा सकता है कि after the partition of India and Pakistan, India में जो constituent assembly की मेंबरशिप थी कितनी रिड्यूस हो गई थी। तो ये तो अब ये अब, अब मेंबरशिप हो गई हमारी। तो अब देखते हैं जब वो first day of the constituent assembly, जो constituent assembly जब बना दी गई cabinet मिशन के बाद में, मेंबरशिप हो गया सब 389 मेंबर्स, तो पहला पहली बार मिलती है constituent assembly कि हाँ भाई अब ऑब्जेक्टिव क्या था constituent assembly का, ड्राफ्ट बनाना था, कॉन्स्टिट्यूशन प्रिपेयर करना था इंडिया के लिए, राइट। तो पहली मीटिंग होती है न्यू दिल्ली पे, वो भी 9 दिसंबर 1946। बहुत इंपॉर्टेंट डेट है, ये क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है कि when did the constituent assembly meet, first meet, तो ये थी 9 दिसंबर 1946। आप जब प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे ना, ये क्वेश्चन आपको मिल जाएगा हर जगह GS, जिन एग्जाम्स में भी GS पूछा जाता है। तो ये 9 दिसंबर 1946 हो गया। ओके, कहाँ मिली थी? जो कॉन्स्टिट्यूशन हॉल, जो central hall of the parliament house है अभी। ओके, फिर जब पहली बार मिली तो temporary chairman of the assembly को चुना गया, क्योंकि भाई पहली बार मिल रहे हो, आज के मिलने मीटिंग के बाद ही तो आप अपना president, chairman, vice president choose करोगे। तो लेकिन उस, उस पहली मीटिंग को कौन, कौन चेयर करेगा, कौन प्रेसाइड करेगा, तो टेम्पररी चेयरमैन चूज़ किए गए थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। एग्ज़ाम में बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, पूछा जाता है ये वाला भी। मैं बताते चलूँगी जो ऑलरेडी क्वेश्चंस में ये फैक्ट्स पूछे जाते हैं, ताकि आप अपने, अगर आपके पास बुक है तो उसमें मार्क कर सको, हाईलाइट कर सको, और अगर आप नोट्स बना रहे हो तो उस पर मेंशन कर सको। लेटर फिर मीटिंग के बाद में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को परमानेंट चेयरमैन या परमानेंट प्रेसिडेंट बनाया गया। तो टेम्पररी कौन था, या अगर पूछा जाए कि फर्स्ट मीटिंग को किसने चेयर किया था, तो वो टेम्पररी चेयरमैन सच्चिदानंद सिन्हा थे। फिर परमानेंट किसे चूज़ किया गया, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। इसके बाद से वाइस प्रेसिडेंट थे एच सी मुखर्जी। ओके, ये हो गया constituent assembly के बारे में कि कौन प्रिसाइड कर रहे हैं क्या। फिर बी एन राव जो थे ये कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइज़र थे, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये भी, हर बार अब ये क्वेश्चन आपको मिल जाएगा कभी ना कभी।
इसके बाद से हाँ, फिर पहली मीटिंग हो गई आपकी नाइन्थ दिसंबर 1946। फिर थर्टीन्थ दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन लाए। अब ये ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन मैंने प्रियम्बल ऑलरेडी डिस्कस किया है, जहाँ पर मैंने डिटेल में डिस्कस किया है कि what is objective resolution. Okay, तो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में वो सारी फिलोसफीज़ थे, वो सारे फाउंडेशनल वैल्यूज़ थी, फाउंडेशन था हमारे, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को फ्रेम किया जाना था। तो इट वाज जस्ट लाइक कि अगर आपने कभी रिसर्च पेपर देखा है जिसमें ऑब्स्ट्रैक्ट पहले लिखते हैं फिर पूरा रिसर्च पेपर लिखते हैं, वो ऑब्स्ट्रैक्ट बताता है कि इस जो ये 20-25 पेज का रिसर्च पेपर है वो एक पैराग्राफ में बताया जाता है कि इस पूरे रिसर्च पेपर में क्या लिखा गया है। तो इसी तरीके से ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन भी एक, एक तरीके का ऑब्स्ट्रैक्ट था, समरी थी। ये उस समरी में वो सारी चीज़ें मेंशंस थे जो हमारे, अ, कॉन्स्टिट्यूशन में आगे प्रोविजंस अडॉप्ट किए जाएंगे, ऑब्जेक्टिव्स अडॉप्ट किए जाएंगे। ओके, सो जो ये रेजोल्यूशन था, तो ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना, थर्टीन्थ दिसंबर 1946। कौन लाया था? जवाहरलाल नेहरू। ओके, फिर जो ये रेजोल्यूशन था इसको अडॉप्ट कर लिया गया 22 जनवरी 1947, इसे याद रखना, राइट। इसके बाद आगे चलते हैं, फिर आपका 24 जनवरी 1950 को आपका जो जनगण मन है जो हम इस नेशनल एंथम के रूप में अडॉप्ट किया गया, ये भी डेट बहुत ज़्यादा पूछी जाती है, 24 जनवरी 1950। 22 जुलाई 1947 को नेशनल फ्लैग अडॉप्ट किया गया था। दो इम्पॉर्टेंट फैक्ट हैं, आपको कभी ना कभी ये प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस में मिल जाएंगे, तो इन्हें दोनों को ध्यान रखना है। ऐसे ध्यान रखना है कि जो नेशनल फ्लैग है ना, वो हमने पहले, झंडा हमने पहले ले लिया था और इसके बाद हमने गाना गाया था। मतलब मे-, मेरे को याद करने का यही तरीका था इसको, क्योंकि मैं इसकी डेट में हमेशा कंफ्यूज होती थी। ये 22 जुलाई और 24 जनवरी में, देखो 1950 और 1947 तो याद रहता है, ये 24 जनवरी 22 जुलाई कंफ्यूज करती थी। तो 22 जुलाई को, अच्छा 1947 यहाँ पर आपका हमने झंडा लिया था, फिर 24 जनवरी नाइनटीन, अ, 1950 में हमने नेशनल एंथम गाया था। ऐसे करके ध्यान रखना। इसके बाद से जब आपका नेशनल फ्लैग अडॉप्ट कर लिया गया 22 जुलाई 1947 को, फिर आप देखोगे कि 15 अगस्त को इंडिया को इंडिपेंडेंस मिली थी। तो जो हमारी constituent assembly थी वो कॉन्स्टिट्यूशन हॉल में इकट्ठी हुई थी, जो मिडनाइट थी 14 अगस्त को, ताकि हमने मिडनाइट ऑफ द 14 अगस्त, नेक्स्ट 15 अगस्त है, हमने इंडिया की इंडिपेंडेंस सेलिब्रेट की। ओके, तो ये हो गया आपका।
तो यहाँ से मीटिंग ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन भी आ गया, राइट, कुछ कुछ चीज़ें शुरू भी हो गई। अब मेन काम शुरू होगा, ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन अडॉप्ट कर लिया गया, इंडिपेंडेंस मिल गई इंडिया को। अब मेन ड्राफ्टिंग का काम शुरू होगा कॉन्स्टिट्यूशन का। ये ध्यान रखना है, सी, ये सीरीज़ ध्यान रखना है कि स्टोरी के रूप में आप इसे बिठाते जाओ, है ना। तो हमने पहले देखा कैबिनेट मिशन आया, कैबिनेट मिशन के बाद हमने देखा था कि किस तरीके से इलेक्शन हुआ और constituent assembly की मेंबरशिप लाई गई, फिर पार्टीशन हो गया, बट गए मेंबर्स। अब पहली मीटिंग हुई 9 दिसंबर 1946 को, फिर ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन ला दिया गया, पास भी कर लिया गया ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, प्रेसिडेंट वगैरह सब चुन लिए गए। अब मेन काम बचा था, इंडिपेंडेंस भी मिल गई चौ-, 15 अगस्त 1947 को, राइट। तो अब हमारे, अब क्या काम बचा है कि अब कॉन्स्टिट्यूशन एक्चुअली में बनाया जाएगा। तो अब वो चीज़ प्रोसीजर देखते हैं। सो 29 अगस्त 1947 को जो ये हमारी constituent assembly थी एक ड्राफ्टिंग कमेटी बनाती है, और इस ड्राफ्टिंग कमेटी के जो चेयरमैन होते हैं वो होते हैं डॉक्टर बी आर अंबेडकर। तो अब मेन काम जो रहेगा ये इस ड्राफ्टिंग कमेटी का रहेगा। ड्राफ्टिंग कमेटी बिल बनाएगी, प्रोविजंस लाएगी, फिर उसका constituent assembly जो सेशन चलेगा उस पर डिस्कशन होगा, constituent assembly अप्रूव करेगी, डिसअप्रूव करेगी, सजेशन देगी, क्रिटिसाइज़ करेगी, सब तरीके की डिबेट चलेगी और फिर फाइनल, फाइनल किया जाएगा। ओके, तो ये इम्पॉर्टेंट पूछा जाता है आपका 29 अगस्त 1947 drafting committees का, तो ये पूछा जाता है। चेयरमैन तो पूछे ही जाते हैं बी आर अंबेडकर। फिर इन्होंने पूरी ड्राफ्टिंग की, कुछ टाइम लिया, बनाया। ओके, तो फाइनली जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया उसको एडॉप्ट किया constituent assembly ने 26 नवंबर 1949 को, राइट। जब इस ड्राफ्टिंग कमेटी ने पूरा काम वाम कर दिया, डिबेट हो गया, सब कुछ हो गया, तो 26 नवंबर 1949 जिसको हम संविधान दिवस भी कहते हैं, तो इस दिन अडॉप्ट कर लिया गया constituent assembly की, हाँ this is the final version. अब इसके बाद से जब फिर लास्ट टाइम पे जो ये मेंबर्स हैं इकट्ठे होते हैं 24 जनवरी 1950 को इस पर साइन करने के लिए, जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का ड्राफ्ट फाइनलाइज किया गया था उस पर साइन करेंगे कि भाई हाँ हम सब अपनी कंसेंट दे रहे हैं, ये अडॉप्ट कर रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशन को। ओके, तो अ-, अ-, अडॉप्ट हो गया, फिर फाइनल सिग्नेचर हो गए 24 जनवरी 1950 को। इसके बाद से जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन था वो फोर्स में आ गया 26 जनवरी 1950, ये भी पूछा जाता है। अब स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं ये दोनों डेट पे, तो हमेशा ध्यान रखना एडॉप्ट पूछा गया है या फोर्स पूछा गया है, राइट। कई बार होता है कि हमें डेट याद होती है, सब कुछ क्लियर होता है, बट हम कभी क्वेश्चन में ये ठीक से नहीं पढ़ते कि पूछा क्या गया है, इतनी जल्दी में होते हैं कि एडॉप्ट पूछा गया है या फोर्स पूछा गया है। तो ये सिली मिस्टेक्स अवॉइड करना। नेक्स्ट चलते हैं कि हाँ अभी फोर्स में भी आ गया 26 जनवरी 1950 को। अब जो हमारी ये constituent assembly थी इस दिन से ये एज अ constituent assembly समाप्त हो जाती है और ये ट्रांसफॉर्म हो जाती है यही constituent assembly किसमें, प्रोविजनल पार्लियामेंट में, जब तक कि नई पार्लियामेंट नहीं बन जाती है 1952 में। तो प्रोविजनल पार्लियामेंट के रूप में काम किया। फिर इलेक्शन होते हैं, नई पार्लियामेंट बनती है 1952 में। तो ये जो constituent assembly थी इसने ऑलमोस्ट 3 इयर्स का टाइम लिया इसको ड्राफ्ट करने के लिए कॉन्स्टिट्यूशन का। एग्जैक्ट टाइमिंग जो पूछा भी जाता है हमारे एग्ज़ाम्स में GS के क्वेश्चंस में कि 2 इयर्स 11 मंथ्स एंड 17 डेज़, ये एग्जैक्ट पूछा जाता है, ऑप्शन में रहता है। अगर इसको नंबर ऑफ़ डेज़ में करें तो 114 डेज़, ये भी ध्यान रखना, दोनों पूछे जाते हैं। फिर जो मनी स्पेंड हुई थी, जो खर्चा आया था इस पूरे कॉन्स्टिट्यूशन को फ्रेम करने का, वो था 64 लाख्स। और हमारा जो ये फाइनल डॉक्यूमेंट्स बना था इसमें 22 पार्ट्स थे, 395 आर्टिकल्स थे एंड 8 शेड्यूल्स थे। Got it. तो ये हो गए इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। अब हमारा यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन बन गया, रेडी हो गया, एडॉप्ट हो गया, फोर्स में भी आ गया। ओके, अब हम ये देखते हैं कुछ जो हमने बीच में डिस्कस कर रहे थे ना कि इतने दिन लगे जो इसको कॉन्स्टिट्यूशन को प्रिसाइज करने में, फ्रेम करने में, तो कितने सेशंस चले थे। जब आपका 29 अगस्त 1947 को ड्राफ्टिंग कमेटी बन गई थी, उसके बाद से आप कितने सेशन, टोटल कितने सेशन लगे थे हमारी जो constituent assembly है जब मिली थी। सेशन का मतलब है कि मिली और कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में डिस्कशन हुआ, कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविज़न को फाइनलाइज किया गया, डिबेट हुई उनमें, ये चीज़ें। तो टोटल 11 सेशन थे। अब बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कई बार कि एक बार जो constituent assembly थी वो जो लास्ट टाइम हमने देखा ना कि 24 जनवरी 1950 को मिले थे ये लोग साइन करने के लिए, तभी 26 जनवरी 1950 में हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन था वो फोर्स में आ गया था, राइट। तो ये भाई साइन करने के लिए मिले थे लास्ट टाइम, इस दिन कोई सेशन नहीं चला था कि कॉन्स्टिट्यूशन में कोई डिबेट हुई होगी, क्योंकि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन था वो तो 26 जो नवंबर 1949 को ही अडॉप्ट हो गया था, तो उसके बाद से तो कोई सेशन चले गई ना, हमने ऑलरेडी अडॉप्ट कर लिया। तो 24 जनवरी 1950 को सिर्फ साइन करने के लिए मिल रहे थे, तो it was not a session. Okay, तो 11 सेशन चले थे टोटल। लास्ट सेशन आपका यही 14 से 26 नवंबर था जब आपका कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्ट किया गया था। तो ये, ये 11 सेशन पूछा जाता है एग्जाम में कि कितने टोटल सेशन चले थे constituent assembly में। ओके, ये पूरी डिटेल्स दी हुई है आप।
इसके बाद से फर्दर चलते हैं। हाँ, ये भी ये पूछा जाता है कि लास्ट टाइम कब मिले थे साइन करने के लिए, तो वो 24 जनवरी 1950। ओके, अब इंपॉर्टेंट कमेटीज़ देख लेते हैं हम जो इस पूरे constituent assembly के जो टाइमिंग था उस दौरान बनाई गई थी डिफरेंट डिफरेंट टास्क के लिए। तो committee on the rules of procedure, इसके हेड कौन थे? राजेंद्र प्रसाद। फिर steering committee Rajendra Prasad, finance and staff committee Rajendra Prasad. Okay, फिर क्रेडेंशियल कमेटी, तो ये कृष्णा स्वामी अय्यर थे। House committee B Pattabhi Sitaraman Sitaramayya. फिर business committee K M Munshi. Ad hoc committee on the national flag, most important committee, आपने देखा होगा बहुत बार इस ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, तो ये थे राजेंद्र प्रसाद, इसे याद रख लेना है। तो नेशनल फ्लैग की जो एडहॉक कमेटी के चेयरमैन कौन थे? राजेंद्र प्रसाद। इसके बाद से committee on the function of the constituent assembly G V Mavalankar. फिर स्टेट कमेटी, ये थे आपके जवाहरलाल नेहरू, ये भी ध्यान रखना है, पूछा जाता है ये वाला क्वेश्चन, बार बार रिपीट करते हैं। फिर advisory committee on fundamental rights, minorities and tribal and excluded areas, ये इसके थे आ, आपके वल्लभ भाई पटेल। तो ये एक कॉमन एडवाइजरी कमेटी थी। फिर इसकी सब कमेटीज़ बनाई गई थी। तो कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, तो कंफ्यूज नहीं होना है। ओवरऑल कमेटी के जो थे वो थे आपके वल्लभ भाई पटेल। फिर इसके अंडर में कई सारी सब कमेटी बनाई गई, जैसे एक सब कमेटी बनी थी माइनॉरिटीज़ के लिए, तो इसके कौन थे? H C Mukherjee. Fundamental rights के लिए जो सब कमेटी थी ये फिर ये थी जे बी कृपलानी। इसके बाद से north east frontier tribal state या एक्सक्लूडेड एरियाज, इन सब के लिए गोपीनाथ बारदोली, ये हो गए। फिर इसके बाद से यूनियन पावर कमेटी जवाहरलाल नेहरू, ये भी बहुत बार पूछा गया है। यूनियन कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी जवाहरलाल नेहरू, ये भी फैक्ट बहुत बार रिपीट करके पूछा गया है। ड्राफ्टिंग कमेटी तो पूछा ही जाता है, ये तो मतलब अब अब रट भी गया हो शायद आपको, बी आर अंबेडकर। अब ड्राफ्टिंग कमेटी में एक चीज़ अगर और डीप में पूछता है अगर आपके एग्ज़ाम में, तो क्या पूछ सकता है कि कितने मेंबर्स थे इंक्लूडिंग चेयरमैन। तो इंक्लूडिंग चेयरमैन सेवन मेंबर्स हो जाएंगे और चेयरमैन को हटाकर सिक्स मेंबर्स हो जाएंगे, ये भी ध्यान रखना है। अब इसके और अगर डीप में पूछेगा तो भाई पूछ लेगा कि इनमें से चार पांच नाम दे देगा और पूछेगा कौन इनमें मेंबर नहीं थे, ये भी पूछ सकता है। भाई हमें तो हर तरीके से रेडी रहना है ना। तो कृष्णा स्वामी अय्यर हो गए, गोपाला स्वामी, B R Ambedkar, Munshi, K M Munshi, आपके Mohammad Saadulla, B R Mitter, D P Khaitan. और एक और इम्पोर्टेंट जो फैक्ट पूछा जाता है ड्राफ्टिंग कमेटी का, ये तो बहुत रेयर है कि भाई नाम पूछेगा। ओके, पहले तो ये चीज़ कि इसके चेयरमैन कौन थे, बी आर अंबेडकर, और पहली मीटिंग कब की थी, थर्टीएथ अगस्त 1947 को। और बनाई कब गई थी, 29 अगस्त को। हमने यहाँ पर देखा था ना एक फैक्ट, 29 अगस्त, ये 29 तो बहुत पूछा जाता है, चेयरमैन पूछा जाता है, ये दो बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट पूछे जाते हैं। ओके, तो अभी हमारे सारे, शायद मैंने बहुत रिच कंटेंट आपको प्रोवाइड किया है आज और सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स प्रोवाइड कर दिए हैं जो पूछे जाते हैं हमारे एग्ज़ाम्स में और रिपीट कर करके पूछे जाते हैं। तो थोड़ा बहुत क्रिटिसिज्म देख लेते हैं। बहुत सारे लोग क्रिटिसाइज़ करते हैं कि जो हो सकता है स्टेटमेंट के रूप में पूछा जा सक जाए आपसे, तो नॉट अ रिप्रेजेंटेटिव बॉडी। बहुत सारे जो क्रिटिक्स हैं वो कहते हैं कि जो constituent assembly है एक रिप्रेजेंटेटिव बॉडी नहीं थी, क्योंकि कुछ लिमिटेड जो इंटेलेक्चुअल जो रिच पीपल्स थे उनका डोमिनेशन था वहाँ पर। फिर इसके बाद से Congress Party का डोमिनेशन था। आपको पता है कि इंडिया, जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है हमारे फ्रीडम <coughs> फ्रीडम स्ट्रगल को हेड किया था या लीड किया था, I am sorry guys, so lead किया था, इसके वजह से आ, इसका डोमिनेशन था। फिर बहुत सारे एलिगेशन लगते हैं कि हिंदू डोमिनेंस थी constituent assembly. फिर बोला जाता है कि it is not a sovereign body, क्योंकि ये किसके ऑर्डर पे बनी थी, ब्रिटिशर्स के ऑर्डर पे, ब्रिटिश गवर्नमेंट। cabinet mission 1946 कौन लाया था, ब्रिटिश गवर्नमेंट लाई थी, जिसके आधार पर हमारी constituent assembly बनी थी। तो लेकिन आप इसे कंक्लूड ये करेंगे कि अ, कुछ भी हो, जितना मतलब constituent assembly इतने कम दिनों में, इतने कम बजट में Indian constitution जिसमें अक्रॉस द वर्ल्ड जितनी भी बेस्ट प्रैक्टिसेस थी और उसको विथ मॉडिफिकेशन इंडिया में अडॉप्ट किया है, ताकि इंडिया में जो यूनिटी एंड डाइवर्सिटी है उसके आधार पर हम उसे सुटेबल बना सकें और सस्टेनेबल एक डेमोक्रेटिक रिपब्लिक कंट्री बना सकें। ये बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में अडॉप्ट की गई थी। So thanks for watching, this is all for today guys. Hope so कि आपको फ्रूटफुल रहेगा आज का लेक्चर और आपका जो constituent assembly के इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उनको कवर करने में हेल्प मिलेगी। और अगर आपको ज़रा सा भी हेल्प मिल रही हो मेरे इन, अ, वीडियोस से, सो प्लीज़ लाइक करना and, uh, share it with your friends. अगर आप नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब इट। और I will try my best कि मैं GS के जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं ऐसे, अ, छोटे-छोटे टॉपिक में ब्रेक करके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को मैं आपके सामने, अ, ला सकूँ, जिससे कि आपको ईजी हो, अ, ये ईजी हो जाए कि अगर आपको कुछ, किसी एग्ज़ाम के लिए GS प्रिपेयर करनी है तो आपको इधर-उधर, अ, भटकना ना पड़े और आपको एक जगह चीज़ें मिल जाएं। So thank you so much, thanks for the support, see you in the next video, bye bye, take care.